Hi guys welcome back to my channel ये है एक स्टील का घड़ा, गगरी, मटकी, जो भी आप बोल लीजिए। आज ना इसको डेकोरेट करने वाले हैं। एक्चुअली पंजाबियों में ना एक घड़ौली का फ़ंक्शन होता है शादी में तो भाई की शादी है तो मुझे घड़ौली डेकोरेट करनी है और मैं सबकी शादियों में करती हूँ, मुझे बहुत शौक है इसका। तो उसके नीचे ना मैंने ये राउंड राउंड सा डोनट जैसा कुछ रखा और उसको स्टिक कर दिया हॉट ग्लू गन से। गाइस मुझे पता नहीं उसको क्या बोलते हैं। मैंने गाँव में देखा है या हमने यहाँ शहर में भी देखा है, जो आंटी सब्ज़ी लेके आते हैं बास्केट में, वो पहले उसको सर पे रखते हैं, फिर उसके बाद बास्केट उसके ऊपर रखते हैं। तो I think ये बेस बनाने के लिए होता है तो मुझे मालूम नहीं है इसको क्या कहते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स बताइएगा। तो मैंने बीच में एक बहुत ही ब्रॉड सी लेस लगा दी हॉट ग्लू गन की मदद से, और फिर मैंने ये फ्रिल वाली लेस ली। आजकल ये बहुत ट्रेंड में है तो मैंने ना इसका पैकेट ही ले लिया। तो बहुत पहले मैंने सोचा था मैं किसी दुपट्टे के बॉर्डर में लगा दूँगी, बट मैं ऐसा कुछ नहीं कर पाई। <laughs> और at the end of the day वो मेरी craft में ही काम आ रही है। फिर मैंने उसके सारे फ्रिल्स को हाथ से कॉम्ब कर दिया, मतलब स्ट्रेट स्ट्रेट कर दिया। फिर मैंने उसको और डेकोरेट करने की कोशिश की। फिर मैंने हॉट ग्लू गन से यूज़ करके मैंने और उसका जो नेक होता है, नेक थ्रोट होता है, उस तरफ भी मैंने इसको अच्छे से लगा दिया। पता है मैं रात को बारह बजे ये सब कर रही थी, सब लोग सो गए थे उसके बाद, मुझे भी नींद आ रही थी बट आइडियाज़ भी नहीं आ रहे थे रात को मुझे। और जब अकेले होते हैं तब किसी को दिखा भी नहीं पाते हैं कि कैसा लग रहा है, क्या है। मम्मा होती है, कोई फ्रेंड आ जाती है या कज़िन्स होते हैं, किसी को भी हम बता देते हैं कि कैसा लग रहा है, पूछ लेते हैं, कोई हमें कोई सजेशन दे देता है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा था। तो फिर भी मैं कुछ ऐसा याद आ रहा था, समझ आ रहा था, मैं खुद से अपने माइंड से करती जा रही थी। और मैंने उसके जो नॉब है, गला है उसका, उसको मैंने अच्छे से फ्रिल वाली लेस से कवर कर दिया हॉट ग्लू गन से। और पता है गाइज़, मैं आपको दो वीडियोस में बता चुकी हूँ, हॉट ग्लू गन मैं जब भी यूज़ करती हूँ ना, सीरियसली मेरे हाथ में लगती है। मैं क्या करती हूँ, हॉट ग्लू गन को यूज़ करने के बाद जब भी कोई चीज़ पेस्ट करती हूँ तो उस पर फिंगर से टैप करती हूँ। देखो अभी भी मैं टैप कर रही हूँ, तो ना वो टैपिंग के टाइम पर ना मुझे कई बार हॉट ग्लू गन से लग भी जाती है। फिर ये कुछ मिरर कटिंग्स, पता है गाइज़ ये मेरी फेवरेट चीज़ है, मुझे मिरर कटिंग्स इतने पसंद हैं कि पूछो मत। तो मैंने ना पहले मिरर कटिंग्स को ऐसे लगा दिया था, फिर बाद में ना मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार मुझे मज़ा नहीं आ रहा, तो फिर मैंने ना उसकी पोजीशन चेंज कर दी थी। फिर मेरे पास एक कुछ स्टिकर्स थे गोल्डन कलर के, बिंदी जैसे दिखने वाले, भी बहुत पहले के रखे थे, पता है मैंने सब अपनी पुरानी चीज़ों को यूज़ किया इसको बनाने में, जो मेरे पास रखा था पहले से मैंने उसको, देखो मैंने चेंज कर दिया <laughs> मैंने इसको रिकॉर्ड नहीं किया, बट सीरियसली मैंने पोजीशन चेंज कर दी। और ये मैं मिस्टर डी आई वाई से लेके आई थी स्टोन्स, वो लगा दिया और नीचे भी मैंने ऐसी फ्लावर तरीके से डेकोरेट कर दिया। और हमारी घड़ौली रेडी है। ऐसे मज़ेदार वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अच्छा हाँ, और वो जो मोटी वाली लेस थी ना सेंटर में, वो मेरी मम्मा ने सुबह सुबह ऊपर लगवा दी थी, तो मैंने ऊपर लगा दिया, बट सीरियसली उससे लुक बहुत सुंदर हो गया था।
और हमारी कलरफुल घड़ौली बन के रेडी हो गई है। आप अपने तरीके से उसको डेकोरेट कर सकते हैं। You can use any kind of stones, colourful stones और वन कलर स्टोन्स या कुछ भी ऐसा स्पार्कल सा या कुछ भी आपके पास बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट रखा होना, then seriously you can do it. अपने आप DIY भी कर सकते हैं और आप मिट्टी के घड़े को भी डेकोरेट कर सकते हैं। Thank you so much for watching. Love you all. Bye bye.